हेलो फ्रेंड्स, यहाँ हम बनाने जा रहे हैं प्याज चने की दाल। एक कप मैंने चने की दाल ले ली है। इसको अच्छे से दो तीन बार वॉश करेंगे और दो घंटे के लिए भिगो देंगे। आप हल्के गुनगुने पानी में, गर्म पानी में भी इसको आधे घंटे के लिए भिगो सकते हैं। ये मैंने एक कुकर में तेल ले लिया है। आप इसको रिफाइंड तेल में या फिर देसी घी में भी बना सकते हैं। इसका थोड़ा सा कच्चापन निकाल लिया है तेल का। गैस अभी बंद है क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई था। अभी मैं इसमें डालूंगी जीरा। तो इसको बस जीरे को थोड़ी देर ही भूनना है। गैस ध्यान रहे बंद है इस वक्त। अब मैंने गैस ऑन की है, वरना जीरा बिल्कुल काला हो जाता है। अब इसमें हम डालेंगे चॉप की हुई प्याज। ये मैंने बारीक बारीक प्याज काट ली है। एक प्याज है मीडियम साइज़ की, और इसको अच्छे से भून लेंगे। डेढ़ मिनट के करीब हम इसको भूनेंगे तो ये बिल्कुल मीडियम पिंकिश ब्राउन हो जाएंगी। और अब हम एक कटोरी में डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये एक चम्मच है। यहाँ मैं अदरक लहसुन ले रही हूँ और इसमें डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। जी हाँ, जो हम बेसिक मसाले डालते हैं सभी सब्जियों में वही डालेंगे। अब हम इसको थोड़ा सा क्या करेंगे कि पानी में घोल लेंगे। पानी में इसलिए घोलेंगे क्योंकि मसाले तेल में डालने के बाद जले नहीं। यहाँ मैं देखिए पानी डाल रही हूँ और इसको बिल्कुल थोड़ा पानी डालिएगा और इसको एक चम्मच से घोल लीजिए। अब मैं इसको ऐड करूँगी भुनी हुई प्याज में। ये देखिए प्याज बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट ब्राउन हो चुकी है। इसको ऑयल सेपरेट होने तक हम भून लेंगे। तो इसको एक से डेढ़ मिनट लगेगा भुनने में। और ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, मतलब मसाला भुन गया है। अब इसमें चने की दाल भीगी हुई जो थी वो ऐड कर देंगे और आधे से एक मिनट और भूनेंगे। वापस से ये तेल छोड़ देगी। उसमें हम पानी ऐड करेंगे, चार कप पानी ऐड कर देंगे। अगर घर में हरी मिर्च पसंद करते हैं तो आप इस वक्त हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो एक कप दाल के लिए चार से पाँच कप पानी बहुत रहता है, वो आप डालिए। और इसको करीब चार सीटी लगा सकते हैं। कम दाल है तो सीटी ज़्यादा लगानी पड़ती है। तो आप ये चार कप पानी ऐड कीजिए और इसमें चार सीटी लगा दीजिए। अब ये मैंने रफली चॉप करके साइड में दो प्याज मोटे मोटे काट के साइड में रख लिए हैं। अभी जब ये सीटी लग जाएगी चार, तो हम इसको कुकर को खोलेंगे और इन प्याज को, ये देखिए मोटे मोटे ही हैं, रफली हैं, तो इसको खोल के कुकर को फिर हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए ये चार सीटी लग गई है।
अब आती है वो रफली जो चॉप मैंने मोटी मोटी प्याज काटी थी, ये डाल दी है। और अब हम इसको एक विसल दिलाएंगे, वापस से इसको लिड लगा के एक सीटी लगाएंगे और इसको एज it is ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप बीच में लाइक कर सकते हैं और बेल का बटन प्रेस कर सकते हैं। आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. तो चलिए चलते हैं। ये देखिए मैंने कुकर खोल दिया है, कितना सुंदर कलर आया है इसमें। अब आप इसको सर्व कीजिए गर्मा गर्म चपाती के साथ, राइस के साथ, जैसे आपको अच्छी लगे वैसे एंजॉय कीजिए। थोड़ा सा गरम मसाला ज़रूर ऐड कीजिएगा, गरम मसाले से इसमें बिल्कुल जान आ जाती है। ये बिल्कुल मटन के टेस्ट की बनती है तो हमारे घर में अच्छी लगती है सभी को। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऊपर से देसी घी। आप इसको देसी घी के साथ भी बना सकते हैं। और देसी घी डाल दिया है, आप इसमें हरा धनिया भी डालें और ये लीजिए आपकी ये दाल तैयार है।